यहाँ पर दोनों ही सॉफ्टवेयर ओपन किया है। ये एक database सॉफ्टवेयर है जिसे Ms access कहते हैं, ठीक है, और ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जिसे हम एम एस एक्सेल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे देखो ये name of product, price, total unit और tax लिखा हुआ है, ठीक है। एक डिफरेंट कलर प्रोवाइड करता हूँ इसको। अब इस पर बॉर्डर लगा देता हूँ सब पे, ठीक है। बॉर्डर लगाने की शॉर्टकट की होती है अल्ट एच बी ए, तो ये बॉर्डर ऑटोमेटिकली लग गया सब पे, ठीक है। अब यहाँ पर हमको टोटल करना है एक सामान का दाम, एक कीबोर्ड का। देखो ये कीबोर्ड की स्पेलिंग गलत हो गई है, इसको सही कर लेते हैं। यहाँ से आर लग गया इसमें, तो ये हो गया कीबोर्ड, ठीक है। तो अभी एक कीबोर्ड की कीमत तीन सौ रुपये है, तो छह कीबोर्ड की कीमत कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में is equal to का निशान लगा करके एक्सेल में हम लोग कैलकुलेट करते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे, इसका सेल एड्रेस आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे यूनिट से, यानी छः खरीद रहे हैं तीन सौ का एक, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे टोटल आ जाएगा। आ गया टोटल, डबल क्लिक करेंगे सबका आ जाएगा। ये देखिए सबका आ गया। अब मान लीजिए tax लगाना है हमको, tax, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया हमने टेन परसेंट, इस सामान पे टेन परसेंट का tax लगा, ठीक है। यहाँ पे टेन लिख दिया, यहाँ पे क्या करता हूँ ट्वेल्व लिख देता हूँ, ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। इस पे ट्वेल्व परसेंट लगेगा, किस पे, माउस वाले पे ट्वेल्व परसेंट लगेगा, ठीक है। अब फिर यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर इस पे एटीन परसेंट लगा देता हूँ tax, कितना लगा दिया, अट्ठारह परसेंट, एटीन परसेंट, ठीक है। यहां पर आते हैं तो यहां पे tax लगाते हैं, यहां पे इक्कीस परसेंट लगा दिया tax, देख रही हो, तो ये इक्कीस परसेंट हो गया। फिर यहां पर आते हैं तो यहां पर कुछ और अट्ठाईस परसेंट लगा देते हैं। तो अलग अलग टैक्सेस जो भी स्लैब बनाए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा गुड्स पर, वो सारे ही टैक्सेस के स्लैब हमने इसमें लगा दिए हैं समझने के लिए, ठीक है। अब मान लो कि अट्ठारह सौ रुपये कुल कीमत है, यहाँ पे अट्ठारह सौ दिख रहा है तुमको, एटीन हंड्रेड दिख रहा है ना, तो ये एटीन हंड्रेड पे दस परसेंट का tax लगा, तो tax अमाउंट कितना हुआ ये कैसे कैलकुलेट करेंगे। ध्यान रखना कि आगे परसेंटेज लगा हुआ है, लगा हुआ है ना, तो यहां पे आकर के is equal to का निशान लगाओ, ठीक है। टोटल को सेलेक्ट करो, टोटल ई थ्री में है, ई कॉलम है, थ्री रो है, मल्टीप्लाई कर दो tax से, कितना tax है टेन परसेंट। इसका सेल एड्रेस क्या है, एफ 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 थ्री, तो यहां पे एफ थ्री को सेलेक्ट कर लेते हैं, एंटर करेंगे, यहां पर ये tax अमाउंट आ गया है, आ गया कि नहीं। अब इसको हम ड्रैग करवा देंगे, यानी कि अट्ठारह सौ रुपए पे दस परसेंट के हिसाब से एक सौ अस्सी रुपए tax लग रहा है, ठीक है। यहां पर आए, फिर यहां पर आए, फिर आगे आते गए तो यहां पर देखो, यहां पर इस पे बहत्तर रुपए tax लग रहा है। छह सौ का बारह परसेंट अगर कैलकुलेट करेंगे तो बहत्तर रुपए आएगा, ठीक है। इसके हिसाब से यहां कैलकुलेट होकर आ गया, तो ये tax तो बहुत ईजिली आ गया। लेकिन यहां पर कहानी अलग हो जाती है। यहां पर ये Microsoft Access है, तो जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे ये कहानी अलग हो जाती है। देखो ये जो है यहां पर आ गए, अब यहां पर डिजाइन व्यू पे हमने इसे ले लिया, ठीक है। अब डिजाइन व्यू पे जैसे ही लेंगे तो यहां पर आईडी आ रही है, तो यहां पे हम लिख देते हैं नेम ऑफ प्रोडक्ट। क्या लिख देते हैं, नेम ऑफ प्रोडक्ट, ये लिख दिया नेम ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है।
नेम ऑफ प्रोडक्ट लिखने के बाद यहाँ पर नीचे आते हैं तो यहाँ पर यूनिट की बात करेंगे, तो ये यूनिट कर देते हैं, यूनिट कर दिया हमने। और यहाँ पर यूनिट, अच्छा यूनिट के पहले हमको प्राइस भी तो देना है, कितना प्राइस हुआ इसका, तो यहाँ पे प्राइस रख देते हैं, ये प्राइस रख दिया। और प्राइस को क्या रखेंगे, करेंसी डेटा टाइप। करेंसी का मतलब होता है पैसा, रुपया, जो भी हो, तो उसे करेंसी बोलते हैं। तो करेंसी यहाँ पे कर दिया हमने। और यहाँ पे यूनिट कर देते हैं, कितना बिका, एक बिका, चार बिका, दस बिका, कितना बिका, तो वो यूनिट हो गया। और यूनिट को नंबर डेटा टाइप, यहाँ से डेटा टाइप चूज कर लेंगे, नंबर डेटा टाइप। और यहाँ पर हमें टोटल करना है, क्या करना है, टोटल करना है। टोटल कितना हुआ, तो ये टोटल यहाँ पे हम करेंगे, ठीक है। टोटल करने के लिए हम यहाँ पर कैलकुलेटेड डेटा टाइप का यूज करेंगे। टू थाउजेंड नाइनटीन है ये, तो आसानी के साथ कैलकुलेटेड डेटा टाइप का यूज कर सकते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट बनाएंगे, ठीक है, स्क्वायर ब्रैकेट लगा लिया, ये वाला स्क्वायर ब्रैकेट, बड़ा वाला कोष्टक जो होता है उसे स्क्वायर ब्रैकेट बोलते हैं। तो ये लगा लिया। अब किसको किसको मल्टीप्लाई करना है, प्राइस को मल्टीप्लाई कर देना है यूनिट से, तो ये प्राइस इंटू यूनिट, तो हमारा टोटल आ जाएगा, टोटल आ जाएगा ना। और टोटल के ही अंदर तो हमारा टैक्स छिपा होगा, ठीक है। तो ये तो कैलकुलेट हो गया हमारा, ये देखो यहाँ पे गए और यहाँ पर हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पे मान लो नेम ऑफ प्रोडक्ट जो वहाँ पे लिखा था हमने, लाइक यहाँ पे कीबोर्ड कर देते हैं, वापस से वही चीज़, ये लिख दिया कीबोर्ड, कीबोर्ड हो गया। और कीबोर्ड होने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, प्राइस दे देंगे उसकी। जैसे मान लो कीबोर्ड की प्राइस है तीन सौ रुपये, वहाँ तीन सौ दिया था, तीन सौ ही यहाँ भी दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे छः आइटम ले लेते हैं, तो यहाँ पे टोटल आ गया अठारह सौ, ठीक है, डॉलर में आ रहा है और रुपये में भी आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे माउस की बात कर लेते हैं, M O U S E mouse, mouse हो गया। तो यहाँ पे दो सौ तीस रुपये का मान लो माउस है, ठीक है, और ऐसे माउस की प्राइस आ गई टोटल, क्लियर है। लेकिन अब हमको टैक्स भी कैलकुलेट करना है, तो टैक्स कैसे कैलकुलेट करें, तो यहाँ एक टैक्स के लिए अलग से फील्ड डालेंगे हम। यहाँ पे आए, यहाँ पे लिख देंगे tax, T A X, tax लिखा हमने। और टैक्स लिखने के बाद क्या करना है, यहाँ से इसको हमें नंबर बनाना, नंबर बनाएंगे, क्या बनाएंगे बताओ, नंबर बनाएंगे। तो नंबर बनाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे टैक्स हम एंटर, ये क्लिक किया इस पे, चलो देखते हैं टैक्स एंटर कर पाते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे टैक्स हम लगाते हैं, तो छह परसेंट मैं लिखता हूँ या टेन परसेंट लिखता हूँ, टेन परसेंट, परसेंट लिख दें तो यहाँ पे देखो टेन परसेंट जैसे ही लिखा तो ये जीरो हो गया। यहाँ पे टैक्स सपोर्ट नहीं करता है, जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया भी था, ठीक है। यहाँ पर आएंगे तो ये देखो यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है, ये फॉर्मेट दिखाई दे रहा है, तो ये फॉर्मेट पे जाना है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन मिलेगी। तो यहाँ से आप क्या करिएगा, इसको परसेंट बना दीजिएगा। अब परसेंट बनाने में प्रॉब्लम क्या है, अभी भी दिक्कत आएगी। देखो अभी भी जाओगी यहाँ पे तो ये परसेंट में आ तो गया है, लेकिन यहाँ पे जैसे ही टेन लिखोगी ना तो ये टेन सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये डेसिमल में नहीं है। तो डेसिमल में बनाने, दशमलव में बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे लॉन्ग इंटीजर दिया हुआ है, इसको हम डबल बना देंगे। क्या करेंगे, डबल, डी, देखो डबल आ गया ना यहाँ पे, यहाँ से ड्रॉप डाउन से भी जा सकते हैं, डबल आ जाएगा, ठीक है। तो डबल सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से व्यू पे क्लिक करना है, ये हो गया। अभी देखो यहाँ पर अब अगर आते हैं तो अब हम टैक्स भी एंटर कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखो टेन परसेंट लिखते हैं तो ये टेन परसेंट आ जाएगा, आ गया है ना टेन परसेंट। यहाँ पे मान लो क्या करना है, ट्वेल्व परसेंट करना है, तो ये ट्वेल्व परसेंट कर दिया। फिर नेक्स्ट आना है, नेक्स्ट आकर के और फिर आगे थोड़ा सा यहाँ पे प्राइस थोड़ा सा डिफरेंट रखेंगे, तो ये हमने कर दिया सत्रह हज़ार रुपये। एल ई डी मॉनिटर कितने का है, सत्रह हज़ार, सेवनटीन थाउजेंड। यहाँ पे कर देते हैं सेवन आइटम और यहाँ पे टोटल आ गया उसके हिसाब से, देख रही हो। अब फिर यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पे tax कितना लगेगा, तो भाई इस पे tax थोड़ा सा बढ़ जाएगा, एटीन परसेंट tax कर देते हैं, तो ये एटीन परसेंट कर दिया, ठीक है। L C D monitor, L C D, L C D कर दिया, ठीक है। यहाँ पे आए, अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कम कर देते हैं, बारह हज़ार कर देते हैं, ये बारह हज़ार कर दिया। यहाँ पे आइटम बात करते हैं सेवन, तो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पर इस पे ट्वेंटी वन परसेंट कर देते हैं tax, कितना कर देते हैं, Twenty one percent.
Twenty one.
तो ये ट्वेंटी वन परसेंट आ गया कि नहीं आ गया, आया नहीं यहाँ पे। अब अब एंटर कर पा रहे हैं कि नहीं। अब यहाँ पर फिर वापस से हमको tax अमाउंट कैलकुलेट करना है, तो फील्ड एक ठो बढ़ाएंगे, tax तो अब हमारा हो गया, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे tax अमाउंट कर देते हैं, ये लिखा मैंने tax, फिर लिखा amount, A M O U N T, तो tax अमाउंट हो गया। इसको कैलकुलेटेड डेटा टाइप में लेकर के क्या करना है हमको, टोटल में ही तो हमारा tax छिपा हुआ है, तो टोटल यहाँ पे लिखिए, ब्रैकेट को क्लोज कीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, tax से, क्योंकि अब तो परसेंटेज में लिखा जा चुका है ना tax, तो tax से इसको मल्टीप्लाई कर देंगी तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपका आंसर रहा। देखिए यहाँ व्यू पे क्लिक कीजिए, यस करिए, तो यहाँ पर आपको आंसर मिल जाता है कि कितना कितना अमाउंट tax का कटा हुआ है, ठीक है। इसको आप ड्रॉप डाउन में भी लेके आ सकते हैं। कैसे आएंगे ड्रॉप डाउन में, इसको कैसे लेके डिफरेंट क्लास में बताएंगे। अभी फिलहाल ये समझ में आ रहा है tax अमाउंट कैसे कैलकुलेट हो रहा है, एक्सेल पे कैसे हुआ था, ठीक है, और यहाँ पर कैसे हुआ है, दोनों ही चीजें समझ में आ रही हैं।